आज ही डाउटनट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें एक प्रश्न दिया हुआ है, बीटी बैगन पर टिप्पणी कीजिए। तो आइए गाइस हम बता देते हैं बीटी बैगन क्या है। देखिए जो बीटी बैगन है, बीटी एक जीवाणु का नाम है जिसका नाम है बैसिलस थुरिंजिएंसिस। ये जीवाणु ऐसा है कि यह एक ऐसी प्रोटीन का निर्माण करता है जिसके द्वारा हम अनेक प्रकार के कीटों जैसे कि तंबाकू का कीट, सैनिक कीट, मूंग कीट, इनको नष्ट करने की क्षमता होती है इसमें, इस जीवाणु में। और ये जो जीवाणु है जो ये विष बनाता है वो उस फसल के अंदर तो निष्क्रिय होता है, लेकिन जैसे ही कोई कीट का इन्फेक्शन आता है उसके अंदर सक्रिय हो जाता है जाकर और उसे नष्ट करता है। तो ये इस बीटी जीवाणु की विशेषता है। और ये बीटी जीवाणु का जीन ही हम जब किसी फसल में डाल देते हैं तो वो फसल कैसी हो जाती है, कीटाणु मुक्त हो जाती है। कहने का मतलब है कि जो बाहर के पेस्ट होते हैं और कीटाणु होते हैं उनका उन फसलों पर कोई असर नहीं होता है। तो आइए इसे हम लिखकर बता देते हैं। बीटी, बीटी नामक जीवाणु, बीटी जिसको कि हम क्या बोलते हैं, bacillus, bacillus, bacillus thuringiensis, bacillus ये था है गाइस, थुरिनजिएंसिस, बैसिलस थुरिनजिएंसिस नामक जीवाणु एक ऐसी, एक ऐसी प्रोटीन विकसित करता है, प्रोटीन विकसित करता है, विकसित करता है जिसमें अनेक प्रकार के, जिसमें अनेक प्रकार के कीटों को, प्रकार के कीटों को, यहाँ पे कोटों हो गया, कीटों को, कौन-कौन से कीट होते हैं, जैसे सैनिकों का कीट और तंबाकू का कीट और मूंग कीट, ये सारे कीटों को नष्ट करने की क्षमता रखता है, कीटों को नष्ट करने की क्षमता रखता है, रखता है। यह जीवाणु, यह जीवाणु, हम बीटी जीवाणु की बात कर रहे हैं, यह जीवाणु जो विष उत्पन्न करता है, विष उत्पन्न करता है, करता है, उसका असर फ़सल पर न होकर, फ़सल पर, इसे इरेज कर लेते हैं थोड़ा सा, फ़सल पर न होकर कीटाणुओं पर होता है, होकर कीटाणुओं पर होता है, पर होता है। अर्थात यह जीवाणु के लिए निष्क्रिय होती, अर्थात यह विष जीवाणु के लिए निष्क्रिय है, जीवाणु के लिए निष्क्रिय एवं कीटों के लिए, कीटों कीटों के लिए, कीटों के लिए, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, कीटों के लिए सक्रिय होता है, सक्रिय होता है। इससे क्या होता है, फिर इससे उस कीट की मृत्यु हो जाती है। और इस जीवाणु को हम क्या करते हैं, जैसे हमें बैगन की फ़सल में डालना है तो बैगन की फ़सल में समाविष्ट कर देते हैं, इससे बीटी बैगन का निर्माण होता है। इस जीवाणु को, इस जीवाणु को बैगन की फ़सल में, बैगन की फ़सल में फ़सल में समाविष्ट करने पर, समाविष्ट करने पर करने पर बीटी बैगन का निर्माण हो जाता है। क्या बनता है हमारा फिर? बीटी बैगन का निर्माण, बैगन का, थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं इसे, बैगन का निर्माण हो जाता है, निर्माण होता है होता है जो या जिस पर जिस पर पीड़कों का कोई प्रभाव नहीं रहता, जिस पर पीड़कों का प्रभाव नहीं पड़ता, प्रभाव नहीं पड़ता। तो गाइस ये था हमारा आज का प्रश्न कि बीटी बैगन पर टिप्पणी कीजिए। तो हमने आपको ये बता दिया है कि ये क्या करता है, ये एक विष उत्पन्न करता है जो जीवाणु के लिए निष्क्रिय एवं कीटों के लिए सक्रिय होता है। तो आई होप ये प्रश्न आपको समझ आ गया होगा। और दरअसल ये जो बीटी बैगन है, ये बीटी उस जीवाणु के नाम पर ही नाम पड़ा हुआ है बीटी। और इससे कई कई फ़सलें बनी हैं, बैगन ही नहीं, क्रॉप है, कई क्रॉप हैं जैसे कि मक्का है, कपास है। तो आई होप ये प्रश्न आपको समझ आ गया होगा। Thank you for watching video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।